इसमिल्ला अल्वातिमारी बाड़ी सबसे पहले मैं यहां प्रजूर सब्सक्राइब को मिल दिया था गहराईयों से कुछ शामदीद कहता हूं उते पुस्षित हो था अपने असाथजा करा और अपने एहले इलाका को कैसा कि आप संदो पता है कि आज जो यह रखी गई है वो सीरफ और सीरफ मुस्टफा वैडिकल कमपलेक्स की इरापूरेशन की यह रखी गई है और इस सब नाम जो पूसर मेडिकल दुप्लेक्स रखने के जो भजा थी, इसका नाम रखने से पहले मैंने पही दबाव सोचा थी, कई दोस्तों से भी दिसक्शन की, दर्दे भी मत पही दबाव दिसक्शन होगी, उसके बाद काफी ज्यादा बात करने के बाद जो मैंने आपने कलीटी की आपने सैटक का जब भी कपी नाम रखना, वो मैं हमेशा अपने बालत के नाम से रखना, और इसी वज़ा से, इसी वज़ा से, मैंने इसका नाम मुस्पा मेडिकल कंप्लेक्स रखना, आप लोगों में इस पाद का बहुत ज़दा इल्म होगा, जो बहुत अच्छे होंगे, वो इदर से गुजर भी गए होंगे, लेकर गुजरने के पाद बहुत कम लोगों को याद रखा जाता है, मैं कहता हूँ कि याद पूनी रखा जाता हूँ, उसमें सबसे जो बड़ी वज़ा होती है, वो यह होती है, जो उनके न्यू जनरेशन होती है, वो उनके पालतें को वज़ा रखने के लिए कोई काम ही नहीं करती है, अगर कोई आप ऐसा क्याम करें, तो उनके पालतें को याद रखा जाता है, और आज जैसा के तरीख के अंदर आप देख सकते हो, के मेरे दाता अपू, चोदरी फतीर मुहम्मद, मेरे नाणा अपू, चोदरी नूर मुहम्मद, और मेरे फालता, चोदरी खुलाम मुस्तफा, उन्होंने हमेशा इराकिया की खिद्मत की है, और ये मेरा काम रखने का जो बकस्त था, वो यहीं था, कि जब भी कोई लोग पूचे कि इस जगा जा रही हो, वो यहीं कहें कि मुस्तफा मेडिकल कम और इसकी वज़ा से मेरे पाप का जो नाम है, वो हमेशा जिदा रहता है, देखें, बातें कोई होती है, मैंने दुनिया में बहुत बहुत अच्छे लोग भी हैं, मैंने अपने पाप से, अपने फुली जिंदगी में फर्मा बरतार बेटा नहीं देखा, ये मैं इस दाधा पूंपों तब रजफ दॉस्ट आ ही जाए सार भालच था, और उस द्रही साल के अंधर, जो मेरे बादस साब थे, उनके कपड़े, मुकमल तोर पर भूद होते थे, उनको शाबर वी भूद करवाते थे, इनकी सपाई का हयार, मुकमल तोर पर बूद रखते थे, औ मेरा वाला जो था बोस रोता नहीं था और मैं जब मेरे वाले साथ की एक सड़न डेथ होती है मैं उस वक्त जिनाव होस्पीटल के अंदर होता हूँ और सर्जरी अपरेशन सैटर के अंदर में होता हूँ तो मुझे भी जो इलम होता है वो मेरे दोस्तों की वज़ा से होता है कि काफी ज़्यादा बातों से एक नम बताना बहुत मुश्किल होता है क्योंके एक सड़न डेथ अचानक जो फोटवी होती है किसी की बहुत मुश्कल होता है मुझे भी जब पता चला तो मेरे जहर में जो सबसे बड़ी जो बात आई वो यह थी कि देखें आपने तो अपने वालत की बहुत खिदमत की लेकिन हमें इतना मौका भी नहीं दिया कि हम आपकी खिदमत कर सकें लेकिन फिर एक लमे encrypted मेरे माइड में एक बात आती थी कि यह देखे जो तुम्हारा शुदा है ना है ल्लाओ तालओ ने तुम्हे यह पसाद कर लिया है तुम इस तकलीफ से खुजरे ओ तुम्हे पता है कि किसी अपने वग्वाने को कि इतनी तकलीफ होती है तो तुम्हें पता होगा, जब भी तुम्हारे पास कोई मरीज होगा, तुम बिल्बुल ऐसे ही उसको डील करो जैसे कि तुम अपने बाले साथ को डील कर रहे हैं, जब तुम उसको इसी तरह डील करोगे, जो मरीज का तल्लक तुम्हारे साथ रहेगा, वो बहुत अच्छा अगर हम देखते हैं, अगर आज मैं डॉक्टर बना हूँ, अगर मेरे बारे थोड़ी बहुत किसी को, मेरे के आदमी यहाँ पर अगर इंफर्मेशन होगी, मेरा बाहर क्या नेवल था या क्या इसाफ था, वह भी जो मेरे स्टूड़न उदर भेज़ जा है, वहास जिसकी बा उदर अभी भी पिक्चर है, तस्वीर लगी हुई है, और ये वो बातें नहीं हैं जो मैं कुछ कह रहा हूँ, ये वो बातें जो इनवस्टी पे बोलती है, मैं जैसे ग्रैजुएट हुआ था, मेरे इनवस्टी ने मुझे फौरी तोर के उपर ये कहा था, कि तुम इदर लेक्चर दो, और वहाँ नहीं अकेला बना था जिसने लेक्चर देना भी स्कार्ट किये, और जो बहँ पहला पाकिस्तान के अंदर पहला बना था, जो पेक डोल्ड मेडलिस्ट था, और मैं यह नहीं तरक्की है इस। इसके मेरे अचेले का सब कुछ है। जब इसन इंसान किसी तरक्की के उप पहुश्टा हुआ इस कीघ को ओढ़ना कीशिता है अचनी किसी का हाथ होता है खोड़ा-खोड़ा किसी आ pertaining किसी जरा सो महले के लोग होते है कुछ खांतां के लोग होते हैं कुछ अच्छे असाथा मिल जाते हैं और मैं इस मौमले में बहुत अपने आपको लखी कहता हूँ यह अल्ला का मेरे उपर बहुत ज़्यदा मैं कहता हूँ कि शुकर है कि अल्ला ताला ने मुझे एक ऐसा बाप दिया था जिसका हमेशा मेरे साथ बहुत प्यार वाला तल्लक था एक ऐसी मान दी हुई है कि जो मुझे बहुत ज़्यदा प्यार करती है ऐसे भाई हैं कि वो मुझे इतना ज़्यदा प्यार करते हैं कि मैं अगर उनको यह कहता हूँ कर लो यह हैं तो सारे कर डंपा लूंइंगम है। यह कर घो यह हैं तो मैं जो मरसी कर कूँ आपी मुहभत बढ़ कर खुछ भी नहीं जिसने उन्वों तरकी दियो